सभी दोस्तों को नमस्कार, Chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो हम करें करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी यूजफुल होंगे। तो आइए फिर बिना देरी किए क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। ये चेहरा हाल फिलहाल में न्यूज में भी खूब चला हुआ है, ठीक है ना, व्लादिमीर पुतिन और जेलेंस्की का, यानी यूक्रेन और जो रूस का युद्ध चला हुआ है दोस्तों। आप हर रोज न्यूज देखते हैं तो वहाँ से आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुत से प्रश्न बनेंगे। लेकिन सभी क्वेश्चन दोस्तों एक वीडियो में हम करा देंगे, लेकिन साथ साथ में जो इंपॉर्टेंट प्रश्न आते हैं ना वो भी आप नोट करते जाइएगा। ये आज का प्रश्न है, व्लादिमीर पुतिन से शीर्ष ओलंपिक सम्मान क्या किया है, वापस लिया ओलंपिक ने, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने क्या किया, यूक्रेन पर आक्रमण के जवाब में रूसी राष्ट्रपति से ओलंपिक पुरस्कार क्या है, छीन लिया, ठीक है। ये आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, जो हाल फिलहाल में एक महान खिलाड़ी थे दोस्तों वेस्ट इंडीज के, उनका क्या हुआ, निधन हुआ है। तो उस स्पिनर का क्या नाम था, सनी रामदीन, ठीक है। ये महान खिलाड़ी थे स्पिनर दोस्तों, सनी रामदीन का निधन हुआ है। ये वेस्ट इंडीज के थे। तो इनका क्या क्या कीर्तिमान इन्होंने रचे हैं, क्या क्या इनका रिकॉर्ड था दोस्तों, ये भी देखेंगे। उससे पहले ये देखें कि इनकी कितनी उम्र में इनका निधन हुआ है। तो बानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है, ठीक है। स्पिनर थे ये, बहुत ही अच्छे खिलाड़ी थे। तो इनके सामने जो भी आया दोस्तों उनको मैदान में पटकनी दी है, यानी उनको आउट ही किया है। तो वह उस टीम का हिस्सा थे जिन्होंने 1950 में इंग्लैंड में अपनी पहली विदेशी श्रृंखला जीती, ठीक है ना। तो ये 1950 में यानी वेस्ट इंडीज़ की ओर से खेलते थे और इंग्लैंड में जो पहली प्रतियोगिता हुई थी विदेशी वेस्ट इंडीज़ की, तो ये श्रृंखला जीतने वाले क्या थे, खिलाड़ी थे, ठीक है। तो 1950 में इंग्लैंड के खिलाफ क्या ओल्ड ट्रैफर्ड में टेस्ट क्रिकेट में इन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था, ठीक है। तो बहुत अच्छे खिलाड़ी थे, बानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। तो रामदीन के नाम क्या क्या रिकॉर्ड रहा है दोस्तों, रामादीन के नाम तिरतालीस टेस्ट खेले इन्होंने और अट्ठाईस पॉइंट अठानवे की औसत से कितने विकेट लिए हैं, तो अट्ठाईस पॉइंट अठानवे की औसत से इन्होंने 450 विकेट लिए हैं, ठीक है। ये आप नोट कर लीजिएगा, 450 विकेट, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों इस देश में दक्षिणी पूर्वी एशियाई खेले जाएंगे वियतनाम में, ठीक है। तो वियतनाम के अंदर इकतीसवें दक्षिणी पूर्व एशियाई होंगे, ठीक है, यानी खेल होंगे ये। और ये इकतीसवें दक्षिणी पूर्व एशियाई खेल कब से कब तक चलेंगे, 12 से 23 मई तक, ठीक है ना। ये डेट याद कर लेना, 12 से 23 मई तक ये गेम चलेंगे, ठीक है ना। कौन से देश में, वियतनाम में। और ये दक्षिणी पूर्व एशियाई का सबसे बड़ा क्या खेल आयोजन है, ठीक है, यानी खेल आयोजन है। और एक क्या दिव्य वार्षिक आयोजन है, कौन सा आयोजन है, एक दिव्य वार्षिक, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है दोस्तों इस खेल से संबंधित, यानी इस आयोजन से संबंधित देख लेते हैं। तो यह कार्यक्रम मूल रूप से नवंबर 2021 में होने वाला था, लेकिन इसे कोविड महामारी के कारण क्या कर दिया था, रोक दिया था, ठीक है।
तो खेलों में 526 आयोजनों के साथ क्या होंगे, 40 खेल होंगे, जिसमें लगभग क्या है 10,000 प्रतिभागी क्या होंगे, शामिल होंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट आता दोस्तों, केंद्र सरकार ने पॉलिस्टर से बने राष्ट्रीय ध्वज के निर्माण को क्या कर दी है, मंजूरी दी है, ठीक है। मंजूरी दे दी है कौन से राष्ट्रीय ध्वज को, पॉलिस्टर से बने राष्ट्रीय ध्वज को, ठीक है। केंद्र सरकार ने यह निर्णय लिया है। सरकार ने 2002 की भारतीय ध्वज संहिता में संशोधन करके मशीन निर्मित पॉलिस्टर राष्ट्रीय ध्वज के निर्माण और आयात की क्या कर दी है, अनुमति दी है, आज्ञा दी है, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है दोस्तों, तो ये तो एक ही क्वेश्चन यहाँ से बनेगा जो मैंने आपको बता दिया। तो नेक्स्ट है मीराबाई चानू, ठीक है। तो मीराबाई चानू एक ऐसा नाम है दोस्तों, एक ऐसे खिलाड़ी का नाम है जो आप सभी जानते होंगे लगभग। सिंगापुर के क्या हुई वेटा लिफ्टिंग इंटरनेशनल में इन्होंने क्या जीता है, गोल्ड जीता है, ठीक है। तो मीरा चानू ने गोल्ड जीता है सिंगापुर के वेटा लिफ्टिंग इंटरनेशनल में। और भारतीय भारोत्तोलक यानी भारोत्तोलक में इन्होंने 2020 में ओलंपिक में क्या जीता था, रजत, ठीक है। तो पूरे जो भी इनका प्रदर्शन था दोस्तों, पूरी बातें यहाँ पर बताई गई है। मीराबाई चानू ने 25 फरवरी 2022 को सिंगापुर में, कब हो रही थी ये प्रतियोगिता, 25 फरवरी 2022 को, ठीक है। सिंगापुर में भारोत्तोलन में अंतर्राष्ट्रीय 2022 में 55 किलोग्राम वर्ग में, यानी क्या है 55 किलोग्राम वर्ग में खेलते हैं ये, तो इन्होंने गोल्ड जीता है। चानू ने पोडियम के शीर्ष पर खड़े होने के लिए एक सौ इक्यानवे किलोग्राम भार उठाया, ठीक है। तो दोस्तों इसके बारे में थोड़ा और जानते हैं। इस जीत के साथ यह क्या है, सत्ताईस वर्षीय चानू क्या पचपन किलोग्राम वर्ग में 2022 राष्ट्रमंडल खेलों के लिए क्या है क्वालिफाई कर लिया है, ठीक है।